अरवल जिला के कलेर प्रखंड के पंचायत भवन में किसानों के साथ बैठक आयोजित की गई। इस बैठक में सहायक तकनीकी प्रबंधक विकास कुमार निराला ने बताया कि सरकार द्वारा लाई गई किसान बिल किसानों के हक में है। साथ ही साथ उन्होंने इस बिल के फायदों को किसानों के साथ साझा किया। वहीं इस मौके पर इमरान खान सहित अन्य किसानों ने सरकार द्वारा लाई गई किसान बिल का विरोध करते हुए कहा कि इससे अधिकारियों की मनमानी बढ़ेगी, साथ ही साथ किसानों को मिलने वाले लाभ से छोटे किसान वंचित रह जाएंगे। अरवल से संवाददाता तबरेज की रिपोर्ट।
मैं विकास कुमार निराला, सहायक तकनीकी प्रबंधक और प्रभार प्रखंड तकनीकी प्रबंधक। हम लोग किसान बंधुओं के बीच में आज आए हैं कि हम लोग कृषि अधिनियम बिल के बारे में लघु फिल्म के द्वारा प्रस्तुति करके प्रचार प्रसार का काम दिया गया है कार्यालय से, इसलिए हम लोग किसानों के बीच में प्रचार प्रसार कर रहे हैं। कलेर प्रखंड के पंद्रहों पंचायत में जा जा कर कर रहे हैं किसान को जागरूक। इसमें कैसे अपना फसल को बेच सकते हैं, कैसे अपना उन्नति बढ़ा सकते हैं, इसके बारे में हम लोग जानकारी दे रहे हैं।
सर बीज जो है वही किसान को मिलता है जो ऑनलाइन करते हैं, लेकिन हम लोग को काम है किसानों को जाके जो है बीज के लिए किसान अथी जो है कि आप ऑनलाइन करिए, जिसमें उसमें है मुख्यमंत्री तीव्र विस्तार है, प्रत्यक्षण है, चना का जो है, ये सब बीज के लिए हम लोग प्रोत्साहन करते हैं किसानों को जाके बीज।
यहाँ तो हम लोग आए आज कि किसान के दो हज़ार बीस जो अधिनियम बना है उसके बारे में ये पदाधिकारी लोग अब समझा रहे हैं, लेकिन हमको उसमें बहुत त्रुटियां लग रही है। जैसे इनका कहना है कि किसान स्वतंत्र है अपने ज़मीन को एकरारनामा करने के लिए, समझौता के तहत उसको लीज पर देने के लिए फसल को, और कभी भी अपना एग्रीमेंट को तोड़ सकता है। इस कानून में मुझे कमियां लग रही है कि तोड़ने से वो लेने वाला आदमी निराश हो जाएगा, फिर लेगा नहीं। मान लीजिए कि जब हम उसको पाँच सौ रुपये वो हमारा क्विंटल ले रहा है कोई चीज़, और फिर रेट यदि गिरता है तो बेचारा पाँच सौ के लेगा, यदि रेट बढ़ जाता है और किसान उसको नहीं देगा तो अगला बार से एग्रीमेंट नहीं कराएगा, तो उस स्थिति में हम लोग घाटा में चले जाएंगे।
मेरा नाम मोहम्मद इमरान खां हुआ। मैं RAJAD के पूर्व प्रखंड अध्यक्ष, अभी जिला RAJAD महासचिव हूँ। जिला अभी RAJAD महासचिव हूँ। और यहाँ जो इन्होंने आपको सरकार द्वारा जो बिल लाया गया है उसके विस्तार विस्तार के लिए जो प्रचार कर रहे हैं ये सरासर गलत है, क्योंकि जो आज आप देख रहे हैं कि पाँच दिन से आंदोलन चल रहा है, हर राज्य का किसान दिल्ली में अड्डा जमाए हुआ है। आ एक तरफ सरकार बात करने के लिए तैयार नहीं हो रही है, दूसरी तरफ ये प्रचार करा रहे हैं, तो ये तो बिल सरासर गलत है। दूसरी बात ये है कि जो किसान का ये जो मीटिंग है मैं पूछना चाहता हूँ किसान, आपके यहाँ के किसान जो सलाहकार हैं, कि ये जो गरीब किसान यहाँ जुटे हैं, आप कितने इस गरीब किसान को आप बीज देते हैं?
उत्तरी पंचायत प्रखंड अंतर्गत आता है। यहाँ पे पंचायत भवन में किसान सलाहकार की बैठक की गई है। बैठक में किसान यहाँ पे मौजूद हैं। इनका बहुत तरह की शिकायत है। इन लोगों का कथन है कि बीज हम लोग के नहीं मिल पाता है, जबकि किसान सलाहकार के अनुसार जो है कि बीज दिया जाता है। और ये तो सरकार द्वारा लाई गई किसान का बिल जो है, तीन बिल आया है। किसान इन लोग बताना है कि किसान विरोधी बिल है, उस बिल को हम लोग नहीं मानते हैं, सिरे से खारिज करते हैं।